पहले तो मैंने बहुत ज़्यादा सोचा कि ये वीडियो बनाऊं या ना बनाऊं, फिर एट लास्ट मैंने डिसाइड किया क्यों ना चलो यार बनाते हैं, कुछ ना तो बोलने का तो फ़र्ज़ तो बनता ही है यार। मैं बस अपने फ़ोन का यूज़ कर रहा था, उसमें यूट्यूब ओपन कर रखी थी और बस स्क्रॉलिंग किया जा रहा था। तो एक वीडियो सजेस्ट हुई जिसमें लिखा हुआ था कि आपके सामने इमेज भी आ रही होगी, बीजेपी कार्यकर्ता ने मज़दूरों से पैसे लेकर उनकी पिटाई की, आगे लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगा रखे। तो ये द लल्लनटॉप ऐसा एक चैनल है जिसके अच्छे खासे फॉलोअर्स या सब्सक्राइबर कह सकते हैं कि तेरह मिलियन से भी ज़्यादा इनके सब्सक्राइबर हैं। तो इन्होंने अपने चैनल पे ये वीडियो अपलोड करी और इसमें बताया गया कि एक बीजेपी के कार्यकर्ता रमेश वर्मा ने आ, क्या किया कि पैसे लेके मज़दूरों से उनकी जब उनसे पैसे वापस लेने की बात की गई, जिसने जैसे क्या होता है कि एक ये थर्ड पार्टी एक बीच में जो दलाल होता है ना, विश्वास, मुझे नहीं पता उस इंसान का नाम क्या था, वो उसने मज़दूरों से रुपए लिए थे और उसने फिर ये रमेश वर्मा या राकेश वर्मा जो भी था उसको ये जाके रुपए दिए थे। और जब ये मज़दूरों के कहने पर ये पूछने गया कि भाई टिकट कहाँ है, टिकट मज़दूर मांग रहे हैं, तो रमेश वर्मा ने उसकी पिटाई कर दी। तो ऐसी चीज़ इन्होंने दिखाई है। बात मेरी ये नहीं कि क्या किया क्या नहीं किया, बात मेरी सिंपल सी ये है कि भाई एक इंसान गलत कर रहा है, उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि वो किस पार्टी से रिलेटेड है। इस पूरी वीडियो में ये सिर्फ इस चीज़ पे जोर दे रहे हैं कि बीजेपी के कार्यकर्ता ने पिटाई की। क्या इसकी जगह ये नहीं हो सकता था कि एक इंसान, एक आदमी ने रमेश वर्मा, या तो नाम लेके बोल सकते थे कि रमेश वर्मा ने मज़दूरों की पिटाई की। शायद वो चीज़ इनके एक एजेंडे को वो सूट ना करती कि भाई इनको एक पार्टी के खिलाफ एक हेट तो फैलाना ही है ना। देखो मैं किसी पार्टी का समर्थन नहीं कर रहा हूँ यहाँ, अगर कांग्रेस भी होती या बीजेपी है अभी फ़िलहाल कांग्रेस होती या सीपीआई जो भी होती, बात तो वही आती ना। एक पार्टी को लेकर यहाँ पे एक ऐसी चीज़ फैलाई जानी, यार कहाँ तक चीज़ें सही होती हैं। लोगों के मन में धीरे धीरे ये जहर घोलना कि एक पार्टी के लोग, अरे इंसान गलत होता है ना कि वो पार्टी या कोई धर्म या कोई जाति, वो इंसान बार बार सिखाया जाता है ना, उस इंसान ही वो इंसान गलत होता है, तो उसे उसका नाम लेकर चीज़ करो ना यार कि वो उस इंसान ने लोगों को ठगा और उसे एक लाख सोलह हज़ार रुपये मजदूरों के जो उन्होंने मेहनत करके कमाए थे अपने घर जाने के लिए उस इंसान को दिए। तो बात उस इंसान की आती कि उसने गलत किया तो उसे पुलिस के, अब तुम इसके नीचे कमेंट पढ़ के देखोगे ना तो इसमें कहीं पर भी ये नहीं लिखा है कि हाँ उस इंसान को उस जो मैं रमेश वर्मा ने, नाम तो रमेश वर्मा का कहीं आता ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ बीजेपी को वहाँ पर पूरे कमेंट में इसको गाली दी गई है। सारे के सारे चैनल तुम्हारे दिमाग के साथ ही खेलते हैं, तुम्हें धीरे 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 ऐसी चीज़ ऐसे प्रोपेगेंडा में वो शामिल करते हैं कि तुम सोच भी नहीं सकते। तुम खुद कमेंट पढ़ के देखो ना यार, तुम्हें ये तुम खुद ये नहीं बोल रहे हो कि रमेश वर्मा, कहीं पर भी कमेंट में तुम्हें रमेश वर्मा लिखा हुआ कोई नहीं दिखेगा, सिर्फ और सिर्फ बीजेपी को गाली देने वाले वहाँ मिलेंगे। मैं फिर कह रहा हूँ कि मैं किसी पार्टी का समर्थन नहीं कर रहा हूँ, बात ये हो रही है कि इंसाफ की।
बात हुई कि भाई ये सच बताना है कि इन एक रमेश वर्मा ने इन मजदूरों का नाम मुझे नहीं पता है रमेश वर्मा है, बार बार रमेश वर्मा ही निकल रहा है कि इन मजदूरों से रुपए लेकर उनको ठगा। बात कहीं पर भी उस चीज़ की नहीं हुई, बात हुई कि बीजेपी कार्यकर्ता ने ऐसा कर दिया। और जब बीजेपी ने इसमें मना करने को मना कर दिया कि वो हमारा कार्यकर्ता नहीं है, तो ये कहने पर आए कि भाई उन्होंने ये चीज़ कंफर्म की है फेसबुक से, फेसबुक अकाउंट से, उसने अपने आप को बीजेपी का कार्यकर्ता लिखा हुआ है वहाँ पर। एक चीज़ सिंपल सी समझो, वहाँ तुम्हें ये, अगर वहाँ इंसान ये लिख दे कि वो तुम्हारा बाप है तो मान लोगे वहाँ पे। और इन चैनल को कोई लेना देना नहीं होता इन मजदूरों से, भैया ये जाएं भूखे मरे, इनको उनसे कोई लेना देना नहीं होता। इनका प्रोपोगंडा वहाँ फैल रहा है कि भाई ये बीजेपी का है, हाँ ठीक है, तो भैया ये न्यूज़ हम चलाएंगे। लेकिन ये है कि भाई ये बीजेपी का नहीं है तो भाई हम क्यों चलाएं नाम लेकर। क्या वो चीज़ सिंपल टाइटल या थंबनेल में नाम लेकर नहीं लिखी जा सकती थी कि वो लिखी जा सकती थी, लेकिन उससे व्यूज़ कमाते, एक नेगेटिविटी भी तो फैलानी है ना लोगों के बीच में कि हाँ नेगेटिविटी के प्रति तो व्यूज़ तो लेने ही है। यार इस चीज़ को समझो यार, इन लोगों के चक्करों से दूर हटो। ये चैनल जो होते हैं इनका कोई ईमान धर्म कुछ नहीं होता, बस अपना एक प्रोपोगंडा इन्होंने फैलाना होता है, लोगों के बीच में नफ़रत पैदा करने वाली चीज़ें इन्होंने ही करनी होती है। एक गलत इंसान को उसकी एक जाति से जोड़ना या उसके धर्म से जोड़ना या पार्टी से जोड़ना इन्हीं चैनल्स का काम है। और रही बात इस इंसान की जिसने मजदूरों को ठगा है, साले को जेल में डालो, ठोको, और जितने रुपए लिए उसके दो गुने मजदूरों को रुपए दो यार, उनको पता चले कि भी कितनी मेहनत से उन्होंने कमाए हैं। और इनका जो प्रोपोगंडा है उसको समझने की कोशिश करो। जो वो पढ़ने लिखने वाला बच्चा ही वो ये सब वीडियो देख रहा हो कि भाई मुझे क्या लेना देना है यार, ये तो चल करते रहेंगे, मुझे इससे कोई मतलब नहीं। मतलब बनता है यार, एक हमारा एक देश है जहाँ पर कुछ एक ऐसे लोग ऐसी घटिया चीज़ें कर रहे हैं, पार्टी से कुछ चीज़ों को जोड़ रहे हैं, इंसानों से उनका कोई लेना देना नहीं, कोई गलत कर रहे हैं, उनको मतलब है कि वो पार्टी से किस पार्टी से रिलेटेड है। यार बस इतना ही था इस वीडियो में। मुझे कोई इससे कोई सब्सक्राइबर गेन नहीं करने हैं, कोई सोचो कि मैं सब्सक्राइबर के लिए ऐसा कुछ कर रहा हूँ या मुझे कोई लाइक, भले ही डिसलाइक कर लो, नीचे गालियाँ लिख लो, मुझे उससे कोई मतलब नहीं है। मेरा फ़र्ज़ बनता था कि यहाँ पे इन लोगों के दिमाग में एटलीस्ट इतनी बात तो पहुँचाऊँ कि किस प्रकार की गंदी वीडियोस ये लोग लोगों के मन में जहर घोलने के लिए बना रहे हैं। यार गुस्सा आ गया था जब ये सुबह सुबह देख रहा था मैं, यार ये क्या घटिया बनती कर रहे हैं। मतलब कोई जुर्म करता है तो उसको उसके धर्म, उसके जाति या फिर उसकी पार्टी से उसे जोड़ दिया जाता है। कहाँ तक की चीज़ें हो रही हैं यार ये चीज़ें। खैर बस आज के लिए इतना ही था। Thanks for watching this video. जय हिंद।